नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे बेस्ट CERTIFICATE COURSES जो कि IGNOU करवाता है और जिनसे जॉब लगने के चांसेस आपके काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। और ये कोर्स जो है बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं है और बहुत ज़्यादा आपका समय भी खर्च नहीं करते हैं, सिर्फ छः महीने वाले कोर्स। तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, अंत तक देखें। वीडियो की शुरुआत से पहले आप इस इंपॉर्टेंट अपडेट को भी जरूर देखें। Unacademy लेकर आया टॉप एजुकेटर्स के टॉप बैचेज जो कि 5 जनवरी 2022 से शुरू हो रहे हैं। शिखर 2021 SSC CGL complete batch जो कि 5 जनवरी 2022 से शुरू हो रहा है। सफलता batch SSC CGL and CHSL 2021 exam, Lakshya SSC CPO 2021 exam, complete batch on general studies all SSC 2021 exam, ये भी 5 जनवरी 2022 से शुरू हो रहा है। Foundation batch SSC MTS 2021-2022 exam, target SSC stenographer 2021-2022 complete batch, complete preparation batch of all subject for SSC CGL and CHSL, super platinum batch for SSC CGL and CHSL 2021-2022 exam, mission Delhi police constable 2021-2022 complete batch. Unacademy का आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको प्रायोरिटी दी जाएगी डाउट सॉल्विंग में और लाइव क्लासेस में रेज हैंड फीचर के जरिए जब आप क्वेश्चन पूछेंगे तो उसमें भी आपको प्रायोरिटी दी जाएगी। आज का डाउट फीचर में बदलाव किए गए हैं। अब आप Unacademy की वेबसाइट के जरिए भी अपना डाउट पूछ सकते हैं, आज का डाउट फीचर का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक ही बार में तीन अपने डाउट्स को आप पूछ सकते हैं, अपनी लैंग्वेज में सॉल्यूशन पा सकते हैं और अपनी वेबसाइट के जरिए, Unacademy की वेबसाइट के जरिए या फिर Unacademy की ऐप, दोनों में से किसी से भी आप अपना डाउट्स को पूछ सकते हैं। टेस्ट सीरीज एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए जो कि फ्री भी है और प्लस में भी है, तो आप इसको जरूर इस्तेमाल करें। कोड आपके लिए PC 2021 raise hand feature Unacademy का, जिसमें आप लाइव क्लासेस में अपने डाउट्स को पूछ सकते हैं। ये ऑफलाइन क्लासेस से भी बेहतर है। एसएससी कॉम्बैट जो कि होने वाला है रीजनिंग मैराथन 40 मिनट में 30 क्वेश्चन 2 जनवरी 2022 को होने वाला है 12 बजे। 1 करोड़ तक की स्कॉलरशिप मिलती है हिंदी और इंग्लिश दोनों में। 2 जनवरी 2022 को कोड का इस्तेमाल करना है PC 2021। बिग सरप्राइज एक एसएससी एस्पिरेंट्स के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज आ रहा है, इसलिए आप लगातार Unacademy पर बने रहें। अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मेरे कोड PC2021 का इस्तेमाल करें और आपको मिलेगा extra 10% discount. All set, let's crack it. जो कि सीधा शुरुआत करते हैं और इन 5 CERTIFICATE COURSES में से कम से कम एक आप जरूर लें। 6-6 महीने के कोर्सेज हैं और इससे आपके जो जॉब पाने के चांसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएंगे और वैरायटी के कोर्सेज हैं, यानी कि हर तरीके के, यानी कि कम से कम पढ़ाई में भी और ज़्यादा स्किल वाले कोर्सेज भी इसमें मैंने चूज़ किए हैं। जिसमें सबसे पहले certificate in communication and IT skills. ज़्यादातर स्टूडेंट अगर हंड्रेड स्टूडेंट जो है IGNOU में एडमिशन ले रहे हैं सर्टिफिकेट कोर्स के लिए, तो मान के चले कि 50% जो है वो इसी कोर्स को लेते हैं, सी सी आई टी एस के। काफ़ी अच्छा कोर्स है, 6 महीने की ड्यूरेशन है और 12वीं पास यानी कि 10+2 आप होने चाहिए, या 10+2 के इक्विवेलेंट जो होता है वो आपका होना चाहिए विद इंग्लिश, यानी कि इंग्लिश आपके उसमें एक सब्जेक्ट होनी चाहिए। इससे क्या होता है, आपको आईटी सेक्टर की जानकारी दी जाती है, बीपीओ जो होते हैं उनकी जानकारी दी जाती है, MS Word, MS Power, MS Excel के बारे में जानकारी दी जाती है और साथ में आपकी जो इंग्लिश की कम्युनिकेशन स्किल है और वोकेबलरी है उसको स्ट्रॉन्ग करवाया जाता है, जिससे कि आप इंग्लिश बोल पाएँ, अच्छी तरीके से इंग्लिश लिख पाएँ। और इन आईटी सेक्टर की जो जॉब्स होती हैं जिसमें काफ़ी बार क्या होता है कि हमें फ़ोन के ज़रिए या कम्युनिकेशन करना होता है, किसी से आपको इंटरेक्शन करना होता है, तो उसमें काफ़ी आपको आसानी होगी। सिर्फ छः महीने का कोर्स है, यानी कि आप जनवरी 2022 में एडमिशन लेते हैं तो आपको जून 2022 तक आपके एग्जाम्स भी ख़त्म हो जाएंगे और इसी साल तक आपको ये सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। आगे बात करते हैं सर्टिफिकेट इन टूरिज्म स्टडीज़। इस समय टूरिज्म में सबसे ज़्यादा आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, क्योंकि हर शहर में कोई ना कोई इस तरीके का चीज़ होती है जिसमें लोग देख के आना चाहते हैं और काफ़ी सारे विदेशों से भी लोग यहाँ पर टूरिज्म के लिए आते हैं। तो इसमें क्या है, बहुत ही सिंपल कोर्स है, छः महीने का कोर्स है और टेन प्लस टू यानी कि सिर्फ बारहवीं पास आप होने चाहिए, टेन प्लस टू होने चाहिए और इंग्लिश और हिंदी दोनों में ये करवाया जाएगा, यानी कि इंग्लिश मीडियम में भी आप इसको ले सकते हैं और हिंदी मीडियम में भी आप इसको ले सकते हैं। सिर्फ छः महीने का ये कोर्स। उसके बाद आगे बात करें तो post graduation certificate in climate change, यानी कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर post graduation post graduation certificate, इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इस समय ये हॉट टॉपिक है। का भारत सरकार, इंडियन गवर्नमेंट, उसके बाद आपकी राज्य सरकारें जो है, स्टेट गवर्नमेंट, और यहाँ तक कि जो विदेशी सरकार है, फॉरेन गवर्नमेंट जो है, वो भी इस तरीके के एन जी ओज़ को और इस तरीके के स्टूडेंट्स को सपोर्ट करती हैं जो कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम कर रहे हैं। तो क्लाइमेट चेंज का जो टॉपिक है उस पर आपको गवर्नमेंट की तरफ से हेल्प जो है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है और एन जी ओज़ वगैरह में भी इस समय काफ़ी ज़्यादा आपको इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जहाँ पर आप इसमें एक्सप्लोर कर सकते हैं क्लाइमेट चेंज के बारे में। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, अगर आप एक एनवायरमेंटलिस्ट हैं यानी कि पर्यावरणविद हैं और पर्यावरण से रिलेटेड, एनवायरनमेंट से रिलेटेड आपको इंटरेस्ट है, तो ये कोर्स आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। ड्यूरेशन इसकी भी सिर्फ छः महीने है, मीडियम इंग्लिश रहेगा और एलिजिबिलिटी इसकी बाकी कोर्सेज के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा है, यानी कि ग्रेजुएशन होने चाहिए आप किसी भी डिसिप्लिन में। ग्रेजुएशन का मतलब है B A, B com, B S C, यानी कि अगर आपने IGNOU से B A, B com, B S C अभी कंप्लीट किया है तो इस कोर्स में आप जरूर एडमिशन लें और छः महीने में आप के हाथ में होगा post graduation certificate climate change के ऊपर, जहां पर आप आगे क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड जो है, क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड आप जॉब अपनी सर्च कर सकते हैं और इसमें भी अपना करियर बना सकते हैं। सर्टिफिकेट इन फॉरेन लैंग्वेज, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या होता है, आप कोई एक फॉरेन लैंग्वेज सीख सकते हैं। IGNOU कौन कौन सी फॉरेन लैंग्वेज करवाता है उसके बारे में मैं पहले मैं आपको बता देता हूँ। जर्मन करवाता है, पर्शियन करवाता है, French, Arabic, Russian, Spanish, Korean और जापानीज, यानी कि इनमें से कोई भी एक भाषा आप सीख सकते हैं और उससे आप चाहे ट्रांसलेटर के तौर पर काम करना हो, ये एम एन सीज जो होती हैं, जो कोरियन एम एन सीज है, जापानीज एम एन सीज हैं और फ्रेंच एम एन सीज हैं, इनमें काफ़ी सारी इस तरीके की जॉब्स होती हैं जो कि आपके ट्रांसलेटर की जॉब होती है जो कि आप उनकी फ्रेंच को ट्रांसलेट कर कर पाए, इंग्लिश में फ्रेंच को हिंदी में ट्रांसलेट कर पाए या कोरियन ट्रांसलेट कर पाए, जैपनीज ट्रांसलेट कर पाए, तो इनमें काफ़ी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं इसमें। लेकिन मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि इसमें जो ड्यूरेशन है वो अलग अलग है, यानी कि कुछ कोर्सेज ऐसे हैं जो कि छः छः महीने के कोर्सेज हैं, जैसे कोरियन हो गया और ये, हाँ, लेकिन कुछ इस तरीके के कोर्सेज भी हैं जो कि एक एक साल के भी है, जैसे जैपनीज़, रसियन, इस तरीके के कोर्सेज जो है वो एक साल और दो साल तक के भी कोर्स है। तो एक बार आप इनको ज़रूर देख लें अगर आप इनमें से किसी में भी इंटरेस्टेड है। कुछ कोर्सेज जो हैं इसके वो छः महीने के हैं और कुछ कोर्सेज इसमें एक से दो साल के भी हैं। और इसकी जो एलिजिबिलिटी है वो सिर्फ टेन प्लस टू ही है, यानी कि आप टेन प्लस टू हैं तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद बात करें तो सर्टिफिकेट इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सिर्फ दसवीं पास स्टूडेंट के लिए, अगर आपने सिर्फ टेंथ की हुई है उसके बाद आपको कुछ समझने नहीं आ रहा है कि क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए, तो इसके जरिए भी आप जॉब पा सकते हैं। यह है सर्टिफिकेट इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसमें आपको बेसिक समझाया जाएगा किस तरीके से कंप्यूटर का हार्डवेयर होता है, सॉफ्टवेयर होता है, प्रोग्रामिंग कॉन्सेप्ट क्या होता है, नेटवर्किंग क्या होता है। छः महीने का ये कोर्स है और अगर आप दसवीं पास के बाद और आपने कुछ नहीं किया है तो यह आपके लिए बेस्ट कोर्स है। तो आप इनमें से एक कोर्स में ज़रूर एडमिशन लें और छः महीने में ही कोई ना कोई एक सर्टिफिकेट ले लें। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर।